हाय एवरीवन, तो दोस्तों आज है 12 मई 2023 और आज सेकेंड शिफ्ट में एग्ज़ाम हुआ है History Honours PAPER-5 का। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं PAPER-5 के Question Paper का रिव्यू करूंगा, साथ ही साथ आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का जो ऑथेंटिक आंसर है वो भी बताऊंगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों आपको पता ही होगा ग्रेजुएशन में हर पेपर 100 मार्क्स का होता है और सॉल्व करने के लिए 3 घंटे का समय दिया जाता है। PAPER-5 में जनरली 5 प्रश्न का ही आंसर देना होता है, जिसमें से पहला प्रश्न कंपलसरी होता है। पहला प्रश्न में 10 ऑब्जेक्टिव के सवाल होते हैं और दसों ऑब्जेक्टिव के सवाल दो-दो मार्क्स करके होते हैं, तो 20 मार्क्स का पहला सवाल हो जाता है। उसके बाद दूसरे नंबर से लेकर के और 11वें नंबर तक जो क्वेश्चन होते हैं वो लॉन्ग क्वेश्चन होते हैं और उसमें से हमें केवल और केवल 4 का ही जवाब देना होता है। तो लॉन्ग क्वेश्चन में से 4 का आंसर और पहला नंबर यानी ऑब्जेक्टिव वाला एक, तो 5 क्वेश्चन का ही आंसर हमें देना होता है। तो चलिए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का ऑथेंटिक आंसर हम अब आप सभी को बता देते हैं। तो पहला सवाल आया है, तारीख ए शेरशाही के लेखक कौन है? तो दोस्तों इसका जो आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा अब्बास खान शेरवानी। तो ये हो गया पहला ऑब्जेक्टिव का आंसर ए नंबर। अब हम दूसरे ऑब्जेक्टिव की ओर आते हैं। दूसरा ऑब्जेक्टिव पूछा गया है, खानवा का युद्ध कब लड़ा गया? तो दोस्तों ये 1527 ईस्वी में लड़ा गया। चलते हैं हम अब अगले ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की ओर। अगला ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आया हुआ है, अकबर ने इबादत खाना का स्थापना किया था, तो कहाँ पे किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा फतेहपुर सीकरी। चलते हैं अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अ, महजरनामा की घोषणा अकबर द्वारा किया गया था, यानी कब किया गया था? तो दोस्तों ये किया गया था 1579 ईस्वी के अंदर। अब हम चलते हैं अगले ऑब्जेक्टिव की ओर। अगला ऑब्जेक्टिव पूछा गया है, औरंगजेब के द्वारा जजिया कर पुनः कब लगाया गया था? तो दोस्तों ये लगाया गया था आपका सोलह सौ उनासी ईस्वी के अंदर। नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, दिल्ली में किसने दीनपना नामक एक नई राजधानी को बनाया? तो इसका आंसर हो जाएगा हुमायूं। अगला ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है दोस्तों, दिल्ली के लाल किले मोती मस्जिद का निर्माण किसने कराया था? यानी दिल्ली में जो, अ, मोती मस्जिद है, लाल किला जो है, उसके अंदर मोती मस्जिद का निर्माण किसने कराया? तो इसका आंसर हो जाएगा औरंगजेब। नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, किस मुगल बादशाह ने चित्रों में अपनी गहरी रुचि को अपनी आत्मकथा में व्यक्त किया है? तो दोस्तों अगर मुगल साम्राज्य की बात की जाए और चित्र आ जाए तो आप बेहिचक जहांगीर वाले ऑप्शन में टिक करना, तो इसका आंसर हो जाएगा जहांगीर। नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, वीजक की रचना किसने की? ये एक पुस्तक का नाम है, अ, जिसके जो राइटर है ये है कबीर।
अगला मेरा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, योग वशिष्ठ का फारसी में अनुवाद किसने किया था? तो दोस्तों योग वशिष्ठ का फारसी में अनुवाद दारा शिकोह ने किया था। तो दोस्तों ये आपका हो गया ऑब्जेक्टिव प्रश्न। अब हम लॉन्ग क्वेश्चन आपको दिखला देते हैं। दूसरा नंबर जो क्वेश्चन आया दोस्तों, ये लॉन्ग क्वेश्चन आया हुआ है और सवाल है, अकबर के सुलह एक कुल की नीति के विकास का विश्लेषण कीजिए। तीसरा सवाल है, क्या शेरशाह ने प्रशासन एवं भू राजस्व के क्षेत्र में नवीन प्रयोग किए? इसके ऊपर आंसर आपको देना था। अगला क्वेश्चन है, चौथा सवाल पूछा गया है, मनसबदारी व्यवस्था पर एक निबंध लिखिए। पांचवा सवाल पूछा गया, औरंगजेब की धार्मिक नीति का विवेचना करें। छठा सवाल पूछा गया है, मुगल कालीन भारत में आंतरिक व्यापार एवं वाणिज्य के संगठन की विवेचना करें। सातवां सवाल पूछा गया है, शिवाजी के अधीन मराठों के उत्कर्ष की राजनीतिक, सामाजिक एवं वैचारिक पृष्ठभूमि की चर्चा कीजिए। आठवां सवाल पूछा गया है, मुगल साम्राज्य के पतन के जिम्मेदार कारकों का विश्लेषण कीजिए। नौवां सवाल पूछा गया, मुगल काल में फारसी भाषा एवं साहित्य के विकास को चिन्हित कीजिए। दसवां सवाल पूछा गया, मुगल काल में स्थापत्य कला के विकास का एक विवरण प्रस्तुत करें। और लास्ट यानी ग्यारहवां सवाल पूछा गया, मुगल काल में कृषक संरचना की विवेचना करें। तो दोस्तों यही आज का पेपर है, 12 मई को पूछा गया सेकेंड शिफ्ट में History Honours PAPER-5 का क्वेश्चन पेपर। ऑब्जेक्टिव आप सभी मिला लीजिएगा, जो मैं आंसर बताया हूँ वो ऑब्जेक्टिव का ऑथेंटिक आंसर है।